हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे B H D S one eighty three chapter number four के बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे। और जो आपका चैप्टर नंबर फोर है, क्या इकाई नंबर फोर आप जिसे कहेंगे, अयोध्या सिंह उपाध्याय की हरि औषध और उनकी कविताएं हैं। तो सबसे पहले देखेंगे अयोध्या सिंह उपाध्याय जो हैं उनका हरि औषध का जीवन परिचय देखेंगे। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औषध जी हैं, उनका जीवन परिचय क्या है। देखिए, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औषध जी का जन्म 15 अप्रैल 1965 से पैंसठ को, 15 अप्रैल कब हुआ दोस्तों? 15 अप्रैल 1865 को से और 16 मार्च 1947 तक इनका जन्म जन्म रहा। जन्म इनका उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले में निजामाबाद नामक स्थान पर हुआ। उनके पिता पंडित भोलानाथ उपाध्याय ने सिख धर्म अपना लिया था, भोला सिंह रख लिया। औषधि औषध जी ने निजामाबाद से मिडिल परीक्षा पास की, किंतु स्वास्थ्य बिगड़ने जाने से उन्होंने कॉलेज छोड़ना पड़ा। घर में ही रहकर उन्होंने संस्कृत, उर्दू, फारसी और अंग्रेजी साहित्य का अध्ययन किया। निजामाबाद के मिडिल स्कूल और अध्याप में अध्यापन बन गए मिडिल स्कूल के। हरि औषध जी ने काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग में अनैतिक शिक्षक के रूप में उन्होंने अध्यापन किया। उनकी प्रसिद्ध काव्य रचना में देखोगे प्रियम प्रिया प्रव, प्रवास वैदेही, वनवास, काव्योपन, रस कमलेश, बोलचाल, पौकचंदो, चरणपदो, परिजात, कल्पना, मर्मस्पर्शी, पवित्रन, दोहावली, हरिऔषध सतई रही। हरि औषध जी की साहित्य रचना यानी हरि औषध जी जो हैं उनकी कौन कौन सी साहित्यिक रचना है, तो हम उनसे उनकी साहित्यिक रचनाओं के बारे में यहाँ देखते हैं। तो उनकी साहित्यिक रचना कौन कौन सी है। नाटक उन्होंने जो लिखा है प्रद्युम्न विजय, रुक्मणी परिणय। दूसरा उन्होंने उपन्यास कौन कौन सी लिखा है, प्रेम कांता, ठेठ हिंदी का ठेठ। दूसरा उन्होंने क्या लिख रहा है, आधार लिखा। और उन्होंने फिर लिखा रहा फूल। काव्य अगर देखोगे उन्होंने रहस्य, प्रेम बाबू व्रसन, प्रेम प्रचंग, करमवीर, प्रेम पुष्प प्रवाह, रस कमस, प्रियवास, प्रजमकुमन, उद्बोध और प्रमोद। हरि औषध जी का अगर हम साहित्यिक प्रमुख प्रवृत्तियाँ देखें तो क्या है, काव्यात्मक उनकी विशेषता क्या है, यानी हरि औषध प्रसाद जी जो के अगर हम काव्यात्मक विशेषताओं के बारे में देखें तो उनकी कौन कौन सी काव्यात्मक विशेषताएं हैं, यानी उनकी क्या क्या विशेषता नहीं। सबसे पहले काव्यात्मक विशेषताएं, हरि औषध जी ने विविध विषयों पर काव्य रचना की है। उन्होंने कृष्ण, राधा, राम, सीता से संबंधित विषयों के साथ साथ आधुनिक समस्याओं को भी लिया है और उन पर नवीन ढंग से उन्होंने अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। प्राचीन और आधुनिक भावों में मिश्रण से उनके काव्यों में एक अद्भुत चमत्कार उत्पन्न हुआ है। दूसरा कह सकते हैं वियोग तथा वात्सल्य वर्णन, यानी उन्होंने वियोग और वात्सल्य को उन्होंने अपनी कविताओं में लिया है। प्रियम प्रवास में कृष्णा के मधुरा गमन तथा ब्रज की दशा का मार्मिक चित्रण किया है। कृष्ण के वियोग में सारा ब्रज दुखी है, राधा की स्थिति तो अनकथई है। नंद यशोदा आदि बड़े व्याकुल हैं। पुत्र वियोग में व्यथित यशोदा का करुणा चरित्र हरि औसद ने खींचा है। प्रिय प्रीति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जल निधरी डूबी का सहारा कहाँ है। अगला क्या होगा? लोक सेवा की भावना, यानी कह सकते हैं हरि औसद जी ने जो कविताएं लिखी हैं उनमें लोक सेवा की भावना रही। तो लोक सेवा की भावना देखते हैं क्या उसकी इस प्रकार रही। हरि औसद जी ने कृष्ण को ईश्वर के रूप में ना देख करके उन्हें आदर्श मानव और लोक सेवक के रूप में उन्होंने चित्रित किया है। उन्होंने स्वयं कृष्ण के मुख से कहलवाया है, पवित्र से रक्षण सर्वभूत का असहाय होना, असहाय जीवन का उबारना संकट से स्वजातीय का मनुष्य के सर्वथा प्रधान धर्म है। कृष्ण के अनुरूप ही राधा का चरित्र है। वह दोनों की भरणी अनमिश्रित की मांग और विश्व की प्रेमिका हैं। अपने प्रियतमा कृष्ण के वियोग का दुख सहकर के भी वह लोकहित की कामना करती हैं। प्यारे जीवन जग हितकारे गहन सहत न आवे। अगला उनको देखेंगे प्रकृति चित्रण, यानी हरि औसद जी ने क्या क्या है, प्रकृति चित्रण भी उनके कविताओं में हमें देखने को मिलता है। हरि औसद जी की प्रकृति चित्रण प्रशंसनीय है। जहाँ भी अवसर मिलता है वह प्रकृति का चित्रण करते हैं और उसे विधिवत रूप से उन्होंने अपनाया है। हरि औसद जी का प्रकृति चित्रण अगर हम देखें तो काफ़ी हमें सजीव दिखाई देता है और परिस्थिति के अनुरूप रहा है। सुख में प्रकृति, दुख में दुखी दिखाई देती है। फूलों के पत्तों सकल पर हैं आदि बूंदें लखाती हैं, रोते हैं या विपट यह सब आंसुओं की दिखाती हैं। अगर हम हरि औसद जी की शैली के बारे में चर्चा करें तो उनकी अगर यहाँ पर अगर हम शैली देखेंगे तो शैली देखिए कैसे है। हरि औसद जी ने विविध शैलियों को ग्रहण किया है। मुख्य रूप से उनके काव्य में निम्नलिखित शैलियाँ पाई जाती हैं। पहले उनकी शैली कैसे भाई, संस्कृत काव्य शैली यानी संस्कृत काव्य शैली उसमें कौन कहाँ से पाई गए, प्रियम प्रवास जो उन्होंने लिखा है। दूसरा रीतिकालीन अलंकार शैली है, रस कमल में उन्होंने प्रयोग किया है। तीसरी उनकी जो शैली है आधुनिक युग की सरल शैली यानी हिंदी शैली है, वैदेही वनवास में किया है। चौथा उनका जो है उर्दू के मुहावरे शैली, चुभते छंदों और जो उन्होंने चौपाई लिखे उसमें हमें देखो। अगर हम हरि औसद जी के रसों की बात करें कि कौन कौन रस का प्रयोग करते हैं, हरि औसद जी के काव्य में में रस उपलब्ध हैं। करुणा, वियोग, श्रृंगार, वात्सल्य सभी प्रकार के जो रस हैं उनकी व्यंजना हमें देखने को मिलती हैं। अगर हम छंदों की बात करें तो हरि औसद जी के छंदों में योजना में पर्याप्त विविधता मिलती है। आरंभ में ही उन्होंने हिंदी के प्राचीन छंद कवित, सवैया, छपन, दोहा आदि का उर्दू छंदों में प्रयोग किया है। बाद में उन्होंने सिख रमणी, मलनीन, वसंत तिलिका, उर्दुल विकसित, मणिकांता आदि संस्कृत के छंदों का उन्होंने अपनाया है या उनका प्रयोग किया। अगर हम अलंकारों की देखें तो उन्होंने कौन कौन से अलंकारों का प्रयोग किया है, तो या अलंकारों में देखिएगा रीतिकालीन प्रभाव के कारण उन्होंने हरिऔध जी ने अलंकार प्रिय नहीं, बहुत ज़्यादा अलंकारों का प्रयोग करते हैं। उनकी कविताओं में अलंकार बहुत ज़्यादा प्रयोग होते हैं, वह सहज रूप से अलंकार कहीं कहीं आ जाते हैं। रस की अभिव्यक्ति सहायक सिद्ध होती है। हरिऔध जी ने शब्दालंकार और अर्था अलंकार दोनों का सफलतापूर्वक प्रयोग प्रयोग किया है। अनुप्रास, यमक, रूपक और कई प्रकार के अलंकारों का उन्होंने प्रयोग किया। अगर हम हरिऔध जी की भाषा शैली की चर्चा करें कि हरिऔध जी की भाषा शैली की है, हरिऔध जी की अगर हम भाषा शैली की बात करें तो उनकी भाषा शैली ब्रज और खड़ी दोनों बोलियों का उन्होंने अपनी कविताओं को लिखा है, किंतु उनकी अधिकतम जो रचनाएं रहीं वो खड़ी बोली में रही। यानी हरिऔध जी की जो ज़्यादातर कविताएं उन्होंने खड़ी बोली में उन्होंने लिखा है। हरिऔध जी की भाषा प्रौढ़ प्रयोग यानी उनकी बहुत ज़्यादा प्रौढ़ और आकर्षक लगती है। हरिऔध जी की भाषा में देखेंगे तो उर्दू, फारसी सभी प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया गया है। नवीन और अप्रचलित शब्दों का भी प्रयोग हरिऔध जी अपनी कविताओं में करते हैं। संस्कृत के तत् तत्सम तद्भव शब्दों का प्रयोग भी इनके कविताओं में हमें बहुत ज़्यादा प्रयोग देखने को मिलता है। उनकी कविता हिंदी की ना होकर के संस्कृत की होनी प्रतीत लगती है। राधा का वर्णन करते हुए उन्होंने जिस प्रकार से जब वह राधा और कृष्ण का वर्णन करते हैं तो वह हिंदी का प्रयोग कम बल्कि संस्कृत भाषा का प्रयोग हमें वह ज़्यादा करते हुए दिखाई देते हैं। अगर हम यहाँ पर निष्कर्ष देखें तो निष्कर्ष क्या रहेगा, अगर आप हरिऔध जी के निष्कर्षों में अगर आप देखेंगे तो निष्कर्ष क्या रहा, ध्यान से दीजिए। निष्कर्ष क्या रहा, हरिऔध जी ने गद्य और पद्य दोनों ही क्षेत्रों में हिंदी की सेवा की है। ये द्विवेदी युग के प्रमुख कवियों में माने जाते हैं। उन्होंने सर्वप्रथम खड़ी बोली में काव्य रचना की है। यह सिद्ध कर दिया है कि उनमें भी ब्रजभाषा के समान खड़ी बोली की कविता में सरलतम और मधुरता आ सकती है। हरिऔध जी में एक श्रेष्ठ कवि के समस्त गुण विद्यमान हैं। उनका प्रियम प्रियवास महाकाव्य की अपनी काव्यात्मक विशेषताओं के कारण हिंदी महाकाव्यों में एक मील का पत्थर साबित हुआ है। प्रिय प्रिय प्रवास की रचनाओं में अगर हम माध्यम से कवि की अगर रूपों को देखें, यानी प्रिय प्रवास जो उन्होंने कविताएं लिखी है, ठीक है, हरिऔध जी की अगर हम प्रिय प्रवास की रचनाओं की बात करें तो यहाँ देखिए प्रिय प्रवास की रचना के माध्यम से कवि ने किस उद्देश्य को प्राप्त करना,
ले सोनू खा लिए। सुन देख एक बार खड़ा हो, एक चीज दिखाऊं, खड़ा हो।
हाँ।